Modi magic के आगे नहीं दिखा Rahul का दम, देखिए इंडिया गठबंधन ने कहां कहां नहीं किया काम। सवाल यह उठता है कि तमाम कोशिशों और नेताओं के दमखम के बावजूद इंडिया गठबंधन कहां कहां कमजोर रह गया। लोकसभा चुनाव के सातवें चरण का मतदान खत्म होते ही एग्जिट पोल्स आ गए हैं। अब तक जितने भी एग्जिट पोल आए हैं उनमें एनडीए को भारी बहुमत मिलता नजर आ रहा है। वहीं इंडिया गठबंधन के तमाम दावे खोखले साबित होते दिख रहे हैं। अब सवाल यह उठता है कि तमाम कोशिशों और नेताओं के दमखम के बावजूद इंडिया गठबंधन कहां-कहां कमजोर रह गया। साथ ही यह भी समझ लीजिए कि कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों की मेहनत किन किन राज्यों में कम रह गई। क्या कहता है एबीपी सी-वोटर का exit poll? A B P C voter के एग्जिट पोल में बीजेपी और उसके सहयोगी दलों को पूर्ण बहुमत मिलने का दावा किया गया है। इनमें एनडीए को तीन सौ पचहत्तर से तीन सौ पचानवे सीटें मिलते हुए दिखाया गया है। वहीं इंडिया गठबंधन को डेढ़ सौ से एक सौ पैंसठ सीटें मिलने का दावा किया गया है। वोट शेयर में कैसा रहा इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन? एग्जिट पोल की माने तो इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन दमदार नहीं रहा है। जनता ने एक बार फिर कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों पर भरोसा नहीं जताया। वोट शेयर की बात करें तो देश के सबसे बड़े सियासी सूबे यानी उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों का वोट प्रतिशत छत्तीस दशमलव नौ फीसदी रहने का अनुमान जताया गया है। इसका मतलब यह है कि यूपी में इंडिया गठबंधन जनता का दिल जीतने में पूरी तरह नाकामयाब रहा। इसके बाद बिहार का रुख करें तो वहां नीतीश कुमार की पलटी मारने के मुद्दे को कांग्रेस गठबंधन भुनाने में सफल नहीं हो पाया। यहां भी कांग्रेस का वोट शेयर अड़तीस दशमलव छह फीसदी रहने का अनुमान है। इसके अलावा कांग्रेस गठबंधन को आंध्र प्रदेश में वोट शेयर तीन दशमलव तीन परसेंट, पश्चिम बंगाल में तेरह दशमलव दो परसेंट वोट शेयर मिलने का अनुमान है। गौर करने वाली बात यह है कि कुछ राज्यों में कांग्रेस का वोट शेयर बढ़ने का दावा भी किया गया है। इनमें महाराष्ट्र चवालीस प्रतिशत, गोवा छियालीस दशमलव एक प्रतिशत, हरियाणा पैंतालीस प्रतिशत, जम्मू कश्मीर बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत और पंजाब बत्तीस दशमलव सात प्रतिशत आदि शामिल है। सीटों के हिसाब से कहां कमजोर रहा कांग्रेस गठबंधन? कुछ राज्यों में कांग्रेस का वोट शेयर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन सीटों के हिसाब से इंडिया गठबंधन को ज्यादा फायदा मिलता हुआ नहीं दिख रहा है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस और सहयोगी दलों ने दो हज़ार उन्नीस के दौरान पंद्रह सीटें जीती थी, जो दो हज़ार चौबीस के एग्जिट पोल में सत्रह सीटों पर पहुंचती नजर आ रही है। बिहार में इंडिया गठबंधन पांच सीटों पर सिमटता नजर आ रहा है। यहां दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में यूपीए ने तीन सीटें जीती थी। pm modi के गढ़ गुजरात में भी इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन निराशाजनक माना जा रहा है। गठबंधन की झोली में यहां सिर्फ एक सीट जाती नजर आ रही है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस और उसके सहयोगी दलों को सिर्फ तीन सीटें मिलती दिख रही हैं। नॉर्थ ईस्ट में कैसा हो सकता है हाल? पूर्वोत्तर राज्यों असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा और सिक्किम में भी इंडिया गठबंधन का हाल ज्यादा अच्छा नजर नहीं आ रहा है। असम में यूपीए को चार सीटें, मणिपुर में एक सीट, मेघालय में एक सीट, नागालैंड में एक सीट मिल रही है। वहीं अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, सिक्किम और त्रिपुरा में तो इंडिया गठबंधन का खाता खुलता नहीं दिख रहा है। दक्षिण में ऐसा रहा इंडिया गठबंधन। दक्षिण भारत के राज्यों की बात करें तो आंध्र प्रदेश में इंडिया गठबंधन का प्रदर्शन निराशाजनक रहा है। यहाँ इनका खाता नहीं खुलने का दावा किया गया है। हालांकि तमिलनाडु में उनतालीस सीटें, केरल में उन्नीस सीटें, तेलंगाना में नौ सीटें और कर्नाटक में पांच सीटें इंडिया गठबंधन की झोली में जाती नजर आ रही हैं। पश्चिम भारत में कैसी रही बाजी? पश्चिम भारत की बात करें तो महाराष्ट्र में कांग्रेस गठबंधन की झोली में पच्चीस सीटें जाने का दावा किया गया है। वहीं गोवा और गुजरात में इंडिया गठबंधन एक एक सीट जीत सकता है, जबकि दादरा नगर हवेली और दमन दीव में गठबंधन की झोली खाली रह सकती है। पूर्वी भारत में दिखा सिर्फ इतना दम। पूर्वी भारत के राज्यों में भी कांग्रेस गठबंधन की स्थिति दमदार नहीं दिख रही है। पश्चिम बंगाल में गठबंधन को तीन सीटें, उड़ीसा में दो सीटें, बिहार में पांच सीटें और झारखंड में तीन सीटें मिलती नजर आ रही हैं। उत्तर भारत में भी बुरा हाल। उत्तर भारत की बात करें तो कांग्रेस गठबंधन को जम्मू कश्मीर में दो, पंजाब में आठ, हरियाणा में छह, राजस्थान में चार और उत्तर प्रदेश में सत्रह सीटें मिलती दिख रही हैं। अहम बात यह है कि हिमाचल प्रदेश में सरकार होने के बाद भी कांग्रेस की झोली में सिर्फ एक सीट जाती नजर आ रही है।